हम सब की सबसे पहली जो सिक्षक होती है वो मा होती है इसलिए मा का सिक्षित रहना बहुत जोरवी है अगर कोई सिक्षित मा है तो वो कभी भी अपने बच्चे को सिक्षा से दूर नहीं करेगी मेरा ये हर्गिस कहना नहीं है कि जिसकी मा असिक्षित है उसका बेटा पढ़ा इस दुनिया में आपको सबसे बहतरीन धंग से जानती है कोई तो आपकी मा वो और दुनिया से आपको 9 महीने पहले से जान रही होती है कहा जाता है कि मेरे नसीब में एक भी गम न होता अगर मेरी तकदीर लिखने का हक मेरी मा को मिला होता है मा बच्पन से पाल के बड़ी होती है यही न है चटका बड़ा होके क्या बोलेगा माई वाइफ माई लाइफ गजभ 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 एतना उमर पर छोड़ दी रहती माई ना तो कुटा नोच के खा गया रहता बड़ा होके कहेगा my wife, my life, कभी भी माबाप से आप उच्छे आवाज में बात नहीं किरेगा, वन्ना आपको सिख्षित का लाने का कोई अधिकार नहीं है, और बाप जो होता है वो बड़ा खुदार इंसान होता है, कभी बोल नहीं पाता है, मात बोल भी देती है, बाप बो बोल नहीं पाता है, जेब खाली रहने के बावजूद मैंने बाप को कभी ना कहते नहीं देखा, इस दुनिया में बाप से रईस इंसान मैंने नहीं देखा,